क्या केजरीवाल बिगाड़ेंगे मोदी का खेल? दिल्ली और पंजाब की तरह क्या फिर से मिलेगी प्रचंड जीत? क्या केजरीवाल मॉडल मोदी के गुजरात मॉडल पर भारी पड़ेगा? आखिर कांग्रेस क्यों कह रही है आम आदमी पार्टी बीजेपी की बी टीम है? क्या सच में कांग्रेस का सुपड़ा साफ होगा गुजरात में? जी हां, आज हम बात करेंगे आम आदमी पार्टी के गुजरात में होने वाले चुनाव के प्रदर्शन और उनके दावों के बारे में, और कैसे एक 9 साल पुरानी पार्टी इतने कम समय में दो राज्यों में प्रचंड बहुमत के साथ सरकार बना लेती है और गोवा में भी उसके दो विधायक चुनकर आ जाते हैं। आखिर कैसे केजरीवाल अपने मॉडल को इतनी आसानी से लोगों तक पहुंचाकर अपने राजनीतिक लक्ष्य को पाने के लिए लगातार सफलता की सीढ़ियां चढ़ते जा रहे हैं? क्या वो 2024 के लोकसभा में होने वाले चुनाव में अपने को प्रधानमंत्री मोदी के सामने दूसरा विकल्प विपक्ष के नेताओं के सामने प्रस्तुत करने की तैयारियों को असली जामा पहनाने में लग गए हैं? नमस्कार, मेरा नाम Anand Mishra है और आप देख रहे हैं Newsify. विगत कुछ सालों में आम आदमी पार्टी भारतीय राजनीतिक पटल पर एक सशक्त पार्टी बनकर उभरी है और इसके संयोजक अरविंद केजरीवाल के नेतृत्व में पार्टी लगातार देश की सबसे बड़ी पार्टियों के सामने एक मजबूत चुनौती बनकर उभरी है। और ये हम क्यों कह रहे हैं, इसका ताजा उदाहरण दिल्ली में लगातार 3 बार से कांग्रेस और बीजेपी के दिल्ली के जीतने की संभावनाओं पर ब्रेक लगना है। जहां बीजेपी सत्ता में वापसी के तरीके नहीं ढूंढ पा रही, वहीं कांग्रेस दिल्ली में लगातार 2 बार से शून्य का आंकड़ा पार नहीं कर पा रही है। अरविंद केजरीवाल की लोकप्रियता का ही आलम है कि पार्टी ने बड़े कम समय में ही पंजाब जैसे राज्य, जहां अकाली और बीजेपी के गठबंधन की सरकार हुआ करती थी या फिर कभी कांग्रेस की सरकार हुआ करती थी, लेकिन इस बार तो केजरीवाल ने दोनों पार्टियों के मंसूबों पर पानी फेर दिया और अपने जीत का परचम लहरा दिया है। और इसी बात से बीजेपी के शीर्ष नेतृत्व में घबराहट का माहौल है, क्योंकि इस बार केजरीवाल मोदी जी के गढ़ में जाकर गुजरात में अपनी सरकार बनाने के दावे कर रहे हैं। और करे भी क्यों नहीं, उनकी सभाओं में उमड़ता जन सैलाब और गुजरात में पार्टी का बढ़ता जनाधार बीजेपी और कांग्रेस की नींद उड़ाए हुए है। आखिर कैसे केजरीवाल इतनी आसानी से अपने मंसूबों को अंजाम दे पा रहे हैं? इसके पीछे उनका आम आदमी के घरों में चलने वाली रोजमर्रा की जिंदगी, जहां बिजली, पानी, स्वास्थ्य और पढ़ाई पर होने वाले महंगे खर्चों को समझकर उनकी इस बुनियादी चीजों को सरकारी नीति बनाकर राहत देने का काम किया है। और यही बात एक आम आदमी को उनके बीच में खास आदमी बनाकर रखे हुए है।
वो बड़ी आसानी से अपनी बात लोगों तक पहुंचाने में सफल हो पा रहे हैं और विरोधी न चाहते हुए भी उनकी योजनाओं का विरोध तो कर रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं इसको अब कॉपी करने में भी लग गए हैं। जैसे उत्तराखंड में बीजेपी की सरकार ने सरकार बनने के बाद लोगों को अब 125 यूनिट बिजली फ्री दे रही है और एक तरफ केजरीवाल अपनी इस तरह की योजनाओं को अपनी गारंटी बता रहे हैं, क्योंकि वो लोगों को अपने घोषणा पत्र को अपनी गारंटी बताकर कि जो वो बोलते हैं वो उसको पूरा भी करते हैं और काम के आधार पर वोट मांगने के लिए दूसरी पार्टियों पर भी दबाव डाल रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ मौजूदा सरकार उनके द्वारा लगातार सभाओं में दी जा रही गारंटियों को सुने पड़ी है और लगातार अभी से लोगों को लुभाने में लग गई है। जहां एक तरफ केजरीवाल ने गुजरात की पुलिस की सैलरी बढ़ाने के लिए बोला था, तो अब गुजरात सरकार ने उनके लिए साढ़े पांच सौ करोड़ का पैकेज देने की घोषणा कर दी है। जैसे ही अरविंद केजरीवाल ने आंगनवाड़ी कर्मचारियों के वेतन भत्ते को बढ़ाने के लिए बोला, तुरंत गुजरात की सरकार ने उनके वेतन को साढ़े सात हजार से बढ़ाकर दस हजार रुपए करने को कहा है। तो इससे एक बात तो साबित होती है कि जहां प्रधानमंत्री इस तरह की योजनाओं को फ्री रेवड़ी का नाम दे रहे थे, वहीं उसके उलट गुजरात सरकार खुद फ्री स्कीम देने की योजनाओं को असली जामा पहनाने में लग गई है। क्योंकि दिल्ली में अरविंद केजरीवाल सेना या पुलिस में शहीद होने वाले को एक करोड़ की सम्मान राशि सरकार से देते हैं और जब उनकी इस गारंटी को बीजेपी की सरकार ने सुना तो तुरंत एक करोड़ सम्मान राशि देने के फैसले पर मुहर लगा दी। केजरीवाल की ताबड़तोड़ रैलियों ने बीजेपी को मोदी जी का सहारा लेने के लिए एक बार दोबारा मजबूर कर दिया है और उनके गुजरात चुनाव में उनकी रैलियों के लिए राष्ट्रीय नेतृत्व से गुहार लगाई है। लेकिन अभी गुजरात में अहमदाबाद में हुई मोदी जी की एक रैली, जिसमें जनता उनके संबोधन के दौरान ही कुर्सियां खाली करके निकल पड़ी, जिसको देखकर बीजेपी का शीर्ष नेतृत्व गुजरात इकाई से नाराज चल रहा है और आगे के लिए इस पर ध्यान रखने को कहा गया है। लेकिन एक तरफ अरविंद केजरीवाल लगातार बीजेपी पर हमलावर हो रहे हैं। उन्होंने तो एक पत्रकार वार्ता में यह तक कह दिया कि कांग्रेस के नेताओं का सवाल लेना ही बंद कर दीजिए, क्योंकि वो पार्टी अब खत्म हो चुकी है। ये उनके आत्मविश्वास को दर्शाता है और बीजेपी के लिए भी कम मुसीबत नहीं। एक सभा के दौरान केजरीवाल ने यह भी कह दिया कि गुजरात की सरकार ने अपने आईबी से एक सर्वे करने को कहा और रिपोर्ट देखकर उनकी नींद उड़ गई है कि वो गुजरात में चुनाव हार रहे हैं और आम आदमी पार्टी की सरकार बनने जा रही है और वो जनता से कह रहे हैं कि उनके सर्वे में वो 90 से बानवे सीटें जीत रहे हैं, लेकिन गुजरात की जनता कम से कम 150 सीट दे तो मजा आएगा। बहरहाल ये तो वक्त बताएगा, लेकिन जिस तरह से अभी से मीडिया ने एक बार फिर अपने सी वोटर के सर्वे में आम आदमी पार्टी को सिर्फ जीरो से दो सीट दिखा रही है, इससे थोड़ा अरविंद केजरीवाल के सपनों को झटका लग सकता है, लेकिन आम आदमी पार्टी इस पर ध्यान न देकर चुनाव जीतने पर जोर लगा रही है। देखते हैं कि इस बार के गुजरात चुनाव में मोदी का गुजरात मॉडल चलता है या फिर दिल्ली और पंजाब की तरह केजरीवाल का मॉडल। इस पर हमारी निगाहें बनी रहेंगी।
और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया बेल आइकन को दबाना ना भूलें। और अगर आप ये न्यूज़ हमारे Facebook पेज पर देख रहे हैं तो कृपया लाइक जरूर करें ताकि हमारी वीडियो आप तक पहले ही पहुंच सके। आज के लिए इतना ही, कल फिर मिलते हैं किसी नए सियासी किस्से के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।